केंद्र सरकार ने पीवी नरसिम्हा राव, चौधरी चरणजीत सिंह और एम एस स्वामीनाथन को भारत रत्न देने की घोषणा की है। प्रधानमंत्री ने तीनों ही शख्सियतों को देश का सबसे बड़ा नागरिक सम्मान देने की जानकारी उनकी तस्वीरों के साथ शेयर की। चौधरी चरण सिंह देश के पांचवें और नरसिम्हा राव नौवें प्रधानमंत्री थे। वहीं स्वामीनाथन को हरित क्रांति यानी कि ग्रीन रिवॉल्यूशन का जनक कहा जाता है। तीनों के ही बारे में पूरी दुनिया जानती है, भारतीय जानते हैं। आ, हम आपको थोड़ा सा इनके बारे में ब्रीफ भी देना चाहेंगे, आपके समक्ष रखना चाहेंगे। पूर्व पीएम चौधरी चरणजीत सिंह, नरसिम्हा राव हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन को भारत रत्न देने का ऐलान और आज इन्हीं की ही चर्चाएँ छिड़ी हुई हैं। चौधरी चरण सिंह ने किसानों के अधिकार और उनके कल्याण के लिए अपना पूरा जीवन समर्पित कर दिया था। हमें पता है, आपको पता है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हों या फिर वो देश के गृह मंत्री, हर रूप में उन्होंने हमेशा राष्ट्र निर्माण को गति प्रदान की। नरसिम्हा राव ने एक प्रतिष्ठित विद्वान और राजनेता के रूप में विभिन्न क्षमताओं में भारत की सेवा की है और उनके कार्यकाल में भारत को वैश्विक बाजारों के लिए खोला गया था और इससे आर्थिक विकास के एक नए युग को बढ़ावा मिला और देश में हरित क्रांति के जनक कहने वाले, कहे जाने वाले एम एस स्वामीनाथन को भी भारत रत्न का ऐलान हुआ है और उन्होंने चुनौतीपूर्ण समय के दौरान भारत को कृषि में आत्मनिर्भरता हासिल करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। भारतीय कृषि को आधुनिक बनाने की दिशा में एम एस स्वामीनाथन ने उत्कृष्ट प्रयास किए हैं। आपको बता दें कि 2014 में सत्ता संभालने के बाद से ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सरकार द्वारा दिया गया ये दसवां भारत रत्न है। इससे पहले 3 फरवरी को भाजपा के वयोवृद्ध नेता लाल कृष्ण आडवाणी और 23 जनवरी को बिहार के पूर्व सीएम कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न देने का ऐलान किया जा चुका है। तो कुल मिलाकर इस तरीके से इस साल पाँच हस्तियों को ये सम्मान देने का ऐलान हो चुका है और इनके अलावा मदन मोहन मालवीय, अटल बिहारी वाजपेयी, प्रणब मुखर्जी, भूपेन हजारिका और नानाजी देशमुख को भी ये सम्मान मिल चुका है। आइए अब इस कोट को हम डिकोड करते हैं क्योंकि बहुत से सवाल है कि ये कृतज्ञता का भाव है, लेकिन सियासी एंगल ये क्यों ज्यादा लगता है। तीनों नामों का ये आज उल्लेख किया गया है। भारत रत्न सम्मान देने में निहित राजनीतिक संदेश आखिर क्या है? सम्मान देने की खुशी क्या वोटों में तब्दील हो सकती है? इन सवालों को आइए हम डिकोड करते हैं। देखिए, इस बार भी पहले इस पुरस्कार की जो टाइमिंग है और पात्र चयन है उसके संदर्भ में ये नैरेटिव बनाने की कोशिश हुई है कि चाहे वो कर्पूरी ठाकुर के रूप में हो, पहली बार देश में किसी अति पिछड़ी जाति के व्यक्ति को सबसे बड़े सम्मान से नवाजा गया है।
जबकि आडवाणी के बारे में कहा गया है कि कभी हाशिए पर पड़ी भाजपा उन्हीं के ही भागीरथ प्रयासों से आज दिल्ली के तख्त पर काबिज है और देश के बहुसंख्यक हिंदुओं की आकांक्षा अयोध्या में राम मंदिर ने आकर ग्रहण किया है। तो अब ये तीन नाम हैं। जाहिर है कि इसमें निहित एक राजनीतिक संदेश तो छिपा हुआ है, लेकिन सवाल यह है कि वो राजनीतिक संदेश आखिर है क्या? राजनीतिक संदेश देखिए यही कहा जा सकता है कि इन भारत रत्नों के जरिए मोदी सरकार ने बिहार सहित देश के अन्य राज्यों में भी अति पिछड़ी जातियों और आडवाणी के माध्यम से कट्टर हिंदुत्ववादी वोटों को साधने की कोशिश की है। माना यह जा रहा है कि भारत रत्न दिए जाने की खुशी कहीं ना कहीं वोटों में तब्दील हो सकती है। अपेक्षा और अनुमान के स्तर पर यह बात सही हो सकती है, लेकिन अगर भारत में पिछले 50 सालों में दिए गए भारत रत्न सम्मानों और इस सम्मान से सम्मानित होने वाली हस्तियों और इस सम्मान की घोषणा के साल भर के अंदर देश में होने वाले लोकसभा और विधानसभा चुनावों के नतीजों को परखें तो तस्वीर कुछ और ही नजर आती है। आप देखें कि ज्यादातर मामलों में भारत रत्न घोषित करने वाली सत्तारूढ़ पार्टी को इसका चुनावी लाभ जो है वो अपवाद स्वरूप ही मिला है। अगर वो चुनाव जीती भी है तो उसके कारण दूसरे हैं, ना कि किसी फलां जाति, धर्म, प्रदेश या समुदाय के व्यक्ति को भारत रत्न देने के कारण। अब सवाल है कि इसका मतलब क्या है? इसका सीधा सा मतलब देखिए यही है कि भारत रत्न जैसा सर्वोच्च पुरस्कार इस सत्ताकांक्षी संकुचित सोच से कहीं ऊपर है और देश की जनता भी अमूमन उसे उसी रूप में लेती है। ये मानकर कि भारत रत्न जैसे राष्ट्र गौरव के मुद्दे को वोटों के क्षुद्र अंक गणित में नहीं तोला जाना चाहिए। भले ही सरकारें इस पुरस्कार के पीछे प्रतिभा के सम्मान के साथ वोटों की गोलबंदी का अघोषित तड़का लगाने की कोशिश महसूस करती हूं। फिलहाल अब देखना यही होगा कि भारत रत्न जैसे बड़े सम्मान देने की खुशी वोटों में क्या तब्दील हो पाएगी और ये कृतज्ञता का भाव तो कम है, सियासी एंगल ज्यादा लगता है। अमूमन जब पहले दो नामों का ऐलान हुआ तब भी लोगों ने यही कहा, अब इन तीन नामों का ऐलान हुआ है तो अब भी लोग यही कह रहे हैं। लेकिन आप लोगों का क्या कहना है ये आपको हमें बताना है।